हेलो गाइस, कैसे हो आप सब? आशा है आप सभी अच्छे होंगे। आज हम आपको गांव की सैर कराएंगे दोस्तों। आज हम गांव आए हैं मोहनलालगंज। तो देखिए कितना अच्छा लग रहा है यहाँ पर। हम आए हैं अपने मामा के घर पे। तो मामा हमारे रहते हैं मोहनलालगंज में। तो इन्होंने अपने घर पे बहुत सारी धनिया उगाई हुई है। तो आप लोग देख सकते हैं ये धनिया है, देखिए इसमें फूल निकल रहा है। और इसमें यहाँ पर कलौंजी भी बोई हुई है। ये देखिए कलौंजी के पेड़ हैं, कलौंजी के पेड़ भी हम आपको दिखा रहे हैं। ये देखिए, और बैंगन के बहुत सारे पेड़ हैं। ये देखिए अभी बैंगन इसमें नहीं लगे हैं, बैंगन के ये पेड़ हैं। तो आप लोग देख सकते हैं कितने बड़े बड़े पेड़ हैं, लेकिन इसमें बैंगन नहीं लगे हैं अभी। और पीछे ये देखिए बांस कोठी है, शायद नहीं दिख रही। ये देखिए पीछे बांस कोठी हम आपको दिखा रहे हैं। और यहाँ पर सरसों है, बहुत सारे सरसों के पेड़ लगे हुए हैं। और अमरूद का भी पेड़ है। धूप लग रही है तो मुझे मोबाइल में कुछ नहीं दिखाई दे रहा है, तो मुझे पीछे मुड़ के देखना पड़ रहा है कि क्या क्या है पीछे। तो देखिए कितना अच्छा लग रहा है। बथुआ भी है यहाँ पर, बहुत सारी सब्जियाँ हैं यहाँ पर। और लहसुन भी है यहाँ, लहसुन भी बोया हुआ है, प्याज है। तो ये घर पर बहुत बढ़िया हरी हरी सब्जियाँ तैयार हैं। और इनकी गाय बंधी हुई है। ये देखिए गाय धूप में बंधी हुई है। ये देखिए मामा जी का गार्डन, इधर पीछे इन्होंने गुलाब के पेड़ लगाए हुए हैं, बहुत सारे गुलाब इसमें खिले हुए हैं, फूल लगे हुए हैं। देख सकते हैं आप लोग कितना बड़ा पेड़ है गुलाब का।
मामा जी के घर पर हम लोग थोड़ा थक गए थे तो हम सो गए थे। और शाम को छः बजे के करीब हम अपनी बहन के प्लाट पर गए थे, क्योंकि हमारी बहन का प्लाट मामा जी के घर से थोड़ी ही दूर पर है। तो हम सब लोग गए थे मटर खाने के लिए। तो देख सकते हैं बहुत अंधेरा हो चुका है और हम सभी लोग खेत पर हरी हरी मटर खा रहे हैं। और मटर खाने के बाद हम सभी लोग घर पर आए हैं। तो हमारी मामी जी ने यहाँ पर देसी खाना बनाकर रखा है। तो देसी खाने में इन्होंने बनाया है बैंगन का भरता और बेसन की मोटी चूल्हे की रोटियाँ, जो कि हम लोग शहर में नहीं खाने को पाते हैं। और गांव जब जाते हैं तो वहाँ बड़ा ही आनंद आता है। आप लोग देख सकते हैं नानी और मामी रोटियाँ बना रही हैं, चूल्हे पर मोटी मोटी रोटियाँ बना रही हैं। और बैंगन का भरता बनाया गया है जो कि खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। ये खाना बहुत ही अच्छा लगता है और बहुत ही सादा रहता है दोस्तों। तो मामा जी के घर की ज़्यादा वीडियो हम नहीं बना पाए क्योंकि थकान की वजह से हम सो गए थे और शाम को हम देर से उठे हैं। तो वीडियो हमारी यहीं तक थी। आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। Thank.